इंडियन प्रीमेर लीग के 15 सीजन से पहले गुजार टाइटेंस ने शुबम गिल को ड्राफ्ट के जरिये अपनी टीम में शामिल किया था टूनमेंट के दूसरे ही मुकाबले में इस खिलाडी ने मैनेजमेंट के जताय बहरे से को सही साबित करते हुए धमाकेदार पारी खेल डाली दो अपरेल को दिल्ली कैपिटल्स के खिलाफ अकेले दम पर उनौनेट टीम को सम्मान जनक स्कोर तक पहुँचाया इस मैच में 84 रन की खेली पारी उनकी टूनमेंट में सबसे बड़ी नीजी पारी रही दिल्ली के खिलाफ टॉस हार कर बल्लेबाजी कर दें उतरी गुजराज की टीम ने 20 ओवर में 6 विकेट के नुपसान पर 171 रन का स्कोर खड़ा कर दिया इस स्कोर में टीम के बाकी बल्लेबाजों का योगदान 87 रन का रहा जबकि अकेले शुबम गिल ने 84 रन बनाए कप्तान हार्डिक पांडिया ने 31 रन बनाए जबकि डेविड मिलर ने 20 रन का योगदान दिया गिल की पारी की बदालत ही टीम इस स्कोर तक पहुचने में कामियाब हुई आपको पता दे नए सीजन में ने टीम की तरफ से IPL में खेलने उतरे गिल ने टूर्नमेंट में अपनी सबसे बड़ी पारी 2 अपरेल को खेली 46 गेंट का सामना करने के बाद 6 चौके और 4 चक्के की मदद से इस ओपनर ने 84 रन बनाए गिल 17 दिशमलक एक कोवर तक मैदान पर डटे रहे और एक छोर को समाल रखा आपको पता दे गुजराट टाइटेंस के लिए इस मैच में पारी का आगास कर रहे शमन गिल ने 46 गेंटों का सामना कर 6 चौके और 4 चको की मदद से 84 रन की पारी खेली जो उनके आई पिल करियर का सबसे बड़ा निजी स्कोर है ऐसा लग रहा था कि जौस बटलर के बाद गिल इस सीजन का शतक जड़ने वाले दूसरे बले बाद बनेंगे लेकिन कलील एहमद ने अक्षर पटेल के हाथों कैच करा कर उन्हें शतक लगाने से रोग दिया इस खबर में फिलाल इतना ही बनरिया वनडिया हिंदी के साथ